नए साल में अपनाएं हरी इलायची का ये उपाय, मिलेगी हाथों हाथ सफलता। वर्ष 2022 अब समापन की ओर अग्रसर है और कुछ दिनों में नया साल 2023 आ जाएगा। नए वर्ष की खुशी और खुशहाल बनाने के लिए लोग तरह तरह के उपाय या टोटके करते हैं। अगर आपको भी लगता है कि आपकी कुंडली के ग्रह नक्षत्र ठीक नहीं चल रहे हैं तो नए साल में आप ज्योतिष शास्त्र के कुछ असरदार टोटके आजमा सकते हैं। इसमें हरी इलायची से जुड़े कई शानदार उपाय शामिल हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हरी इलायची के कुछ अचूक उपाय घर की दरिद्रता दूर करने, काम में आ रही अड़चनों को दूर करने के साथ साथ नए साल को खुशहाल बनाने में काफ़ी कारगर साबित होते हैं। हरी इलायची आपके काम में किसी प्रकार की रुकावट महसूस हो रही है तो एक लोटा जल में दो हरी इलायची डालकर उसे उबाल लें। जब यह उबाल कर आधा बचे तो इसे बाल्टी में डालकर इस पानी से नहा लें। इस दौरान आपको ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली मंत्र का जाप करना होगा। इस टोटके से आपका शुक्र मजबूत होता है और आपके काम पूरे हो जाते हैं। आर्थिक संकट की स्थिति हो या फिर आपके हाथ में पैसा ना रुकता हो तो ऐसे में आपको अपने पर्स में पांच हरी इलायची रखना चाहिए। ऐसा करने से आय में बढ़ोतरी होती है और खर्चों में कमी आती है। बृहस्पतिवार के दिन पांच छोटी हरी इलायची को पीले कपड़े में बांधकर किसी गरीब को दान करना बहुत ही शुभ माना गया है। यह उपाय कम से कम पाँच बार करना चाहिए। इससे आपको मनचाहा जीवन साथी मिलता है। बड़ के पत्ते पर पांच मिठाइयाँ और दो इलायची रखकर इसे पीपल के पेड़ को अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने के बाद पीछे मुड़कर भूल कर भी ना देखें। ऐसा करने से शिक्षा में सफलता हासिल होती है। नौकरी में उन्नति और व्यापार में सफलता हासिल करने के लिए एक हरे कपड़े में इलायची को बांधकर रात में तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। सुबह किसी बाहरी व्यक्ति को खिला दें। इस उपाय को करने से आपको जल्द ही सफलता प्राप्त होती है। तो ये थे हरी इलायची से जुड़े कुछ छोटे छोटे उपाय जो आप 2023 में करके आने वाला साल अपने लिए मंगलमय कर सकते हैं। मिलती हूँ किसी और अच्छी सी जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।